आज हम डिस्कस करेंगे बेसिकली फोटोकेमिकल और Thermochemical Reactions में अंतर क्या होता है। That means प्रकाश रासायनिक और ऊष्मा रासायनिक या तापीय अभिक्रियाओं में मुख्य अंतर क्या-क्या होते हैं। देखिए इन सी चारों डायग्राम्स को देखिए, यहाँ हम समझ पा रहे हैं जैसे ये वाला एग्जाम्पल, इसमें सी वाटर पर सनलाइट पड़ रही है। सनलाइट में क्या है, H V. H V means photon. Photon हम जानते हैं, photon is the unit of energy. A single packet, a single packet, a smallest unit of packet of energy. ऊर्जा का इकाई पैकेट, उसको हम कहते हैं फोटॉन। ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस जो हैं उसको रिप्रेजेंट करता है किरणों और या रेडिएशंस को कि कितनी मात्रा में वो उपस्थित है, उसकी सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट को हम फोटॉन के नाम से जानते हैं। ओके, सो फोटॉन्स यहाँ पे पढ़ रहे हैं और समुद्र में, सी में इसके अंदर रहने वाले, आपको मालूम है कि सी के अंदर बहुत सारे शैवाल्स होते हैं, फ्लोरा होता है और कोरल रीफ्स होती हैं सी के अंदर, और काफ़ी सारे रिएक्शंस जो हैं जो सनलाइट की वजह से समुद्र के अंदर पॉसिबल हो पाती हैं। अगर सी लाइट प्रॉपर समुद्र पर नहीं पड़ेगी या सपोज करिए मान लीजिए कि सनलाइट उस पर नहीं पड़ती है, तो समुद्र के अंदर की भी जो दुनिया है वो पूरी लगभग नष्ट हो जाएगी। केवल जो डेड मटेरियल हैं, जो इनऑर्गेनिक सॉल्ट्स हैं वो बचेंगे, बाकी जितना भी जैविक जगत है समुद्र के अंदर का वो जीवित नहीं रह पाएगा। सेकेंड डायग्राम में देखिए, this is the best example of photochemical reactions. यहाँ देखिए पत्ती में सनलाइट की प्रेजेंस में शुगर का बनना, शुगर मीन्स कार्बोहाइड्रेट, फोटोसिंथेसिस, इसको हम एक लाइन में बोलें तो पत्तियों में जो फोटोसिंथेसिस की अभिक्रिया होती है वो पॉसिबल होती है just because of sunlight and the UV rays present in it. Okay, so this is the best example of photochemical reactions. Same third slide में इसी प्रकार बताया गया है कि हम सभी को मालूम है कि धरती से हमारा जो, अ, स्ट्रेटोस्फीयर है जिस पे अभी हम रह रहे हैं, ये जो धरती के ऊपर का वातावरण है, इससे 16 किलोमीटर ऊंचाई पर एक लेयर पा-, पाई जाती है जिसको हम ओजोन लेयर के नाम से जानते हैं, और ये हम सभी प्राणियों की रक्षा करती है सूर्य से आने वाली हानिकारक किरणों, that means ultraviolet radiations से। एक्चुअली यहाँ पे होता क्या है कि जब ये हमारे वायुमंडल में, अ, सनलाइट जब वायुमंडल में प्रवेश करने की कोशिश करती है तो वायुमंडल में उपस्थित ऑक्सीजन वहाँ पर अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस को एब्जॉर्ब करके उससे क्रिया करके कन्वर्ट होने लगती है ओजोन में। तो इस प्रकार से धरती के ऊपर ओजोन की एक लेयर पर्टिकुलर इस इस वाले एरिए पे 16 किलोमीटर अबव यहाँ पर फॉर्म हो जाती है, जो हम सभी प्राणियों की रक्षा करती है यूवी रेस से। तो ये हमारे लिए एक अच्छी बात है। This is a photo example of photochemical reaction. इसी प्रकार थर्ड वाले डायग्राम में हम देखें तो फोटो यूवी रेस से किस प्रकार Photochemical रिएक्शन होगी, तो डीएनए फॉर्म होता है। अब Photochemical Reactions कहाँ होती हैं? पहली स्लाइड में देख के हमें समझ में आया है कि जनरल सी बात है, जो ओपन एटमॉस्फेयर है जहाँ पर सूर्य के प्रकाश आ, का प्रकाश पड़ता है, लाइट जाती है, वो सारा एरिया वहाँ पर होने वाली समस्त जैविक जो अभिक्रियाएं हैं जिसमें कोई ना कोई एलिमेंट, प्लांट एलिमेंट या शैवाल, फंजाई या समुद्र के अंदर की गतिविधियां, कुछ भी इन्वॉल्व होता है जो कि सनलाइट को एब्जॉर्ब करने के बाद रिएक्शन को प्रोसीड करता है, वो सारा के सारा आएगा किसमें? Photochemical Reactions के अंतर्गत। ओके, तो सिंपल सी बात है कि जो अननेचुरल तरीके से जो हो रही है, that means जो आर्टिफिशियल तरीके से लैब में क्रिएट करवाएंगे आप, वो समस्त अभिक्रियाएं कहलाएंगी Thermochemical रिएक्शन। क्यों? क्योंकि यहाँ पर थर्मल एनर्जी या हीट हम उसको स्वयं दे रहे हैं, हम उसको खुद प्रोवाइड कर रहे हैं। जैसे हमें प्रैक्टिकल करना रहता है तो हम बर्नर को खुद जलाते हैं और थ्रू गैस बर्नर फ्लेम के थ्रू उसको हम हीट प्रोवाइड करते हैं। अगर हम फ्लेम नहीं जलाएंगे तो रिएक्शन जो है वो प्रोसीड नहीं होगी, जबकि Photochemical Reactions के साथ ऐसा नहीं होता है। वो सनलाइट मिलते ही अपने आप ही स्टार्ट हो जाती हैं, उनको हमें प्रोसीड करवाने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। तो सिंपल सी बात है, वो सारी अभिक्रियाएं जो आप लैब में परफॉर्म करवाते हैं, आर्टिफिशियल तरीके से परफॉर्म कराते हैं, इसमें आग लगना भी शामिल है। जैसे जंगल में आग अगर लग गई है तो वो नेचुरल रिएक्शन नहीं है, ठीक है, आग ताप के बढ़ने से लगी है, लेकिन वो Photochemical रिएक्शन नहीं होगी क्योंकि आग लगने से दूसरा प्रोडक्ट जला है और उसके जलने से और प्रोडक्ट जलता जा रहा है और आग फैलती जा रही है, तो वो डेफिनेटली Thermochemical Reactions होगी जिसमें कि आग फैल रही है। और ठीक है, यहाँ पर हमने उसको आर्टिफिशियली आग प्रोवाइड नहीं की है, लेकिन आग एक बार लग गई है तो वो उतनी सफिशिएंट है बाकी दूसरी चीज़ों को जलाने के लिए। सो, यहाँ कंफ्यूज नहीं होना है। यहाँ हम केवल उन अभिक्रियाओं की बात कर रहे हैं जो सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में कोई प्रोडक्ट बनाएंगी, जबकि आग लगने में कोई प्रोडक्ट नहीं बन रहा है। जैसे कई बार हमने देखा है, सुना है कि अभी अमेज़न के जंगलों जंगलों में आग लग गई थी, तो this is not a photochemical reactions. ये जस्ट हीट ज़्यादा होने की वजह से किसी एक पार्ट ने, एक टुकड़े ने आग पकड़ी होगी और वो आग क्योंकि उस समय ड्राई चारों तरफ चीज़ें थीं तो वो आग बढ़ती गई बढ़ती गई और सूखे की वजह से फैलती गई। So this is not example of photochemical reactions, it is example of thermochemical reaction. यहाँ पर प्रोसीड ठीक है, प्रोसीड होने की वजह दूसरी हो सकती है, लेकिन आग लगना थर्मोकेमिकल और heating reaction. We can see what is the basic difference between thermochemical reactions and photochemical reaction. Thermochemical या तापीय अभिक्रियाओं में हीट या ऊष्मा का या तो एब्जॉर्प्शन होगा या इवोल्यूशन होगा, या तो वो अवशोषण करेंगे ऊष्मा को या उत्सर्जित करेंगी। ओके, और ये अभिक्रियाएं अभी हमने देखा, जैसे पहले बात की है कि ये लैब में संपन्न होती हैं, तो ऑब्वियस सी बात है जब तक हम इन्हें एनर्जी नहीं देते हैं तो इनका स्टार्ट होने का सवाल ही नहीं उठता है। तो ये अंधेरे में भी पॉसिबल हो सकती हैं, इनको केवल प्रोसीड होने के लिए एनर्जी चाहिए, वो एनर्जी आप स्वयं प्रोवाइड करवाते हैं। तो लाइट का, सनलाइट का या अंधेरे उजाले का इन पर कोई इफेक्ट नहीं होता है। दूसरी बात, इनके कंप्लीट होने के लिए जो एनर्जी की रेंज है वो ten to the power minus four से लेकर ten to the power minus five calorie प्रति मोल के बीच में होना चाहिए। तीसरी चीज़, जो फ्री एनर्जी चेंज है, मुक्त ऊर्जा परिवर्तन है thermochemical Reactions में हमेशा नेगेटिव होता है, क्योंकि इसमें एनर्जी जनरेट होती है रिएक्शन कंप्लीट होने के बाद कुछ ना कुछ एनर्जी जो है वो तंत्र से निकलती, तंत्र है, तंत्र से बाहर निकलती है, so that del G, delta G जो है उसकी वैल्यू हमेशा नेगेटिव होगी। They are accelerated by the presence of a catalyst. Catalyst वो एलिमेंट है जो मॉलिक्यूल को ज़्यादा से ज़्यादा स्पेस प्रोवाइड करवाता है रिएक्शन कंप्लीट होने के लिए, एक्सेलरेशन देता है। टेम्परेचर, प्रेशर और वॉल्यूम के रेफरेंस में जब हम बात करते हैं तो कैटलिस्ट के मिलने से यह मॉलिक्यूल को वो एटमॉस्फेयर प्रदान करता है कि भाई आगे बढ़ो, मॉलिक्यूल्स को स्पेस देता है कि नो आप आगे आइए और रिएक्शन फर्दर प्रोसीड करिए और अगले मॉलिक्यूल को अवेलेबल करवाने में सुविधा प्राप्त करवाता है। सीधी सी बात है, ये एक्टिविटी को बढ़ा देता है। ये अभिक्रियाएं नेचर में बहुत सिंपल होती हैं, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं रहती हैं। आप दो रिएक्टेंट लीजिए, रिएक्टेंट ए, रिएक्टेंट बी, दोनों को मिलाइए, अगर कैटलिस्ट की ज़रूरत है तो उसको इन्वॉल्व करिए, हीट प्रोवाइड करेंगे और रिएक्शन कंप्लीट हो जाएगी। इसमें बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस या बहुत ज़्यादा बाय प्रोडक्ट या इस प्रकार से एक कहते हैं ना कि बहुत ज़्यादा टिपिकल प्रोसीजर्स इसमें इन्वॉल्व नहीं होते हैं। अब आइए बात करते हैं Photochemical Reactions की। इनमें एब्जॉर्प्शन ऑफ लाइट होता है। मीन्स हमने जैसे देखा पत्तियों में खाने का बनना, कार्बोहाइड्रेट का बनना, तो वहाँ पे वो सनलाइट को एब्जॉर्ब कर रहे हैं, यूवी रेस को एब्जॉर्ब कर रहे हैं और उसके बाद वो ग्लूकोज का फॉर्मेशन या कार्बोहाइड्रेट का फॉर्मेशन कर पा रहे हैं। वहाँ हमने देखा क्योंकि सनलाइट की प्रेजेंस में होती हैं तो सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति सनलाइट की कंपलसरी होगी। तीसरी चीज़, temperature has a very little effect on the rate of photochemical reactions. देखिए यहाँ पे सनलाइट मस्ट है तो ऑब्वियस सी बात है नेचुरल एटमॉस्फेयर में जितनी रोशनी उसको मिल रही है वो उतने में रिएक्शन को कंप्लीट करेगी। Thermochemical रिएक्शन है वहाँ पे टेम्परेचर का फ़र्क पड़ता है। टेम्परेचर अगर हम बढ़ा देंगे तो वहाँ पे अभिक्रिया की दर बदल जाएगी, उत्पाद की जो क्वालिटी है वो बदल जाएगी, परसेंटेज भी चेंज हो सकता है। क्योंकि यहाँ जो थर्मोकेमिकल तापीय अभिक्रियाएं होती हैं वो होती हैं पर्टिकुलर टेम्परेचर, प्रेशर और वॉल्यूम। बहुत सारे रिएक्शन कमरे की ताप पे होती हैं, लेकिन बहुत सारे रिएक्शंस में हमको टेम्परेचर, प्रेशर के साथ वॉल्यूम, इन तीनों फैक्टर्स का विशेष ध्यान रखना पड़ता है। अगर प्रॉपर मेंटेन नहीं किया तो रिएक्शंस कंप्लीट नहीं होती है या प्रॉपर रिजल्ट नहीं आता है। लेकिन Photochemical रिएक्शन के संदर्भ में इस प्रकार की कंडीशन लागू नहीं होती है, बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है कि लाइट कम है या ज़्यादा है। अगली चीज़ देखिए, इनकी जो रेंज होती है रेडिएशंस की, क्योंकि वहाँ पे हम टेम्परेचर ले रहे हैं तो एनर्जी जो प्रोवाइड कर रहे हैं टेम्परेचर के थ्रू थर्मोकेमिकल में, तो उसकी रेंज मैंने आपको बताई ten to the power four से लेके ten to the power five calorie प्रति मोल। जबकि यहाँ पे हम इसको क्या प्रोवाइड कर रहे हैं फोटोकेमिकल में, रेडिएशन प्रोवाइड कर रहे हैं। और आपको मालूम है कि रेडिएशन को हम किस में नापते हैं, वेवलेंथ को एंगस्ट्रॉन्ग में। तो 2000 से लेके 8000 एंगस्ट्रॉन्ग तक वेवलेंथ होनी चाहिए और जो कि इक्वल होती है यदि हम ऊर्जा के संदर्भ में बात करते हैं तो 23 से लेकर 230 किलो कैलोरी प्रति मोल के बराबर। तो नया टर्म आया है फोटोसेंसिटाइजर। एक्चुअली हमारे यहाँ आ, हम जो इंसान हैं हम हमेशा इस खोज में लगे रहते हैं कि जो प्रकृति में प्राकृतिक रूप से हो रहा है उसको हम आर्टिफिशियल तरीके से किस प्रकार से हम कंप्लीट करवाएं, और सारा रिसर्च इसी उसमें लगा रहता है हर समय कि जो चीज़ें भगवान स्वयं कर रहे हैं या प्रकृति स्वयं करके दे रही है उसको हम लैब में कैसे क्रिएट करें, है ना। तो इसी दिशा में वैज्ञानिकों ने ऐसे सेंसिटाइजर्स, फोटो सेंसिटाइजर्स की भी खोज कर ली है जो Photochemical Reactions को, उनकी दर को थोड़ा सा बढ़ा देते हैं। जबकि प्राकृतिक अभिक्रिया में ऐसा बिल्कुल नहीं होता, वहाँ पे किसी प्रकार का फोटोसेंसिटाइजर यूज़ नहीं होता है। यहाँ पे आपको ये ध्यान रखना है कि फोटोसेंसिटाइजर्स जो हैं वो hundred percent truly man made है, ये आर्टिफिशियल ही है।
नेचुरल रूप से कोई भी फोटोसेंसिटाइजर नहीं पाए जाते हैं, केवल सनलाइट की आवश्यकता होती है Photochemical Reactions को कंप्लीट करवाने में। सो, जो जो लैब के अंदर जो प्रैक्टिकल्स यूवी लाइट को लेके या यूवी डिवाइसेस बहुत सारी हम बना रहे हैं, एलईडीज़ को बना रहे हैं, हम फॉस्फोरोसीन्स, फ्लोरोसीन्स और ल्यूमिनेसेंस मटेरियल को बना रहे हैं, तो उन सभी में हमको फोटोकेमिकल अभिक्रियाओं को कराने की आवश्यकता पड़ती है, जिसको और बेहतर रूप में करवाने के लिए हम फोटोसेंसिटाइजर्स का उपयोग करते हैं। इसी प्रकार एक जो लास्ट अंतर मैंने बताया था आपको थर्मोकेमिकल में कि Thermochemical Reactions बहुत कॉम्प्लिकेटेड नहीं होती हैं, किंतु Photochemical रिएक्शन नेचर में इतनी सिंपल नहीं होती हैं, इनकी काफ़ी सारी स्टेप्स होती हैं, प्रोडक्ट फॉर्मेशंस भी काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड होते हैं। तो कार्बोहाइड्रेट का बनना is a not a simple reaction कि आप ए को बी में मिलाएँ और कार्बोहाइड्रेट का फॉर्मेशन हो जाए नेचुरल रूप से एक पत्ती के अंदर। आप सभी ने बायो में फोटोकेमिस्ट्री, फोटोसिंथेसिस पढ़ी होगी, उसमें आपने देखा होगा कि कितनी सारी साइकिल्स उसमें इन्वॉल्व होती हैं, तब कहीं जाके ये रिएक्शन कंप्लीट होती है फोटोसिंथेसिस की। सो फोटो Photochemical Reactions नेचर में काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड होते हैं और Thermochemical Reactions जो हैं वो सिंपलर होते हैं। See here is some example of thermochemical reactions. Nitrogen का एक मॉलिक्यूल, हाइड्रोजन के तीन मॉलिक्यूल और कंडीशंस क्या होंगी, 1500 से 200 एटमॉस्फेरिक जो प्रेशर है इस पर 450 से 500 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर मेंटेन करके जब हम आयरन को एज अ कैटलिस्ट लेते हैं और नाइट्रोजन और हाइड्रोजन की अभिक्रिया करवाते हैं तो अमोनिया फॉर्म होता है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि इस अभिक्रिया को संपन्न कराने के लिए हमको ये विशेष परिस्थितियाँ उत्पन्न करनी पड़ी। हमने उसको हीट दी, हीट भी कितनी, कम से कम 450 से 500 डिग्री सेल्सियस। मीन्स अगर आप इससे कम हीट देंगे, आप 100 डिग्री सेल्सियस देंगे तो ये रिएक्शन कंप्लीट नहीं होगी। एटमॉस्फेरिक प्रेशर अगर आप इससे कम मेंटेन करेंगे तो रिएक्शन कंप्लीट नहीं होगी, प्रोसेस ही नहीं होगी। टू फास्फोरस के हमने मॉलिक्यूल लिए और तीन यहाँ पर क्लोरीन के अणु लिए और दोनों जब मिलेंगे तो क्या बनेगा, P C L two, two P C L three, phosphorus trichloride. और यहाँ पे जो डेल्टा एच एंथैल्पी चेंज है उसमें कितनी एनर्जी निकलेगी, minus six thirty five point one kilo joule प्रति मोल। इसी प्रकार पी सी एल फाइव का एक दूसरा एग्जाम्पल, और ये एक और एग्जांपल हाइड्रोजन और आयोडीन का, जैसे आप हाइड्रोजन के एक मॉलिक्यूल को आयोडीन के एक मॉलिक्यूल को गैसेस फॉर्म में लेके टू एच आई, दो एच आई हाइड्रोजन आयोडाइड के मॉलिक्यूल फॉर्म होंगे। जबकि Photochemical Reactions को आप देखें तो पहला एग्जांपल जो मैंने लिया है इसमें डायरेक्टली नेचुरल एक ये रिएक्शंस बताई है आपको, जिसमें सनलाइट प्रेजेंस में प्लांट पर रेडिएशन पड़ रहा है जिससे उसका फूड बनेगा, मींस कार्बोहाइड्रेट या ग्लूकोज। जबकि ये वाला जो डायग्राम है ये आपको बता रहा है कि लैब में जब आप Photochemical Reactions करवाएंगे तो यूवी लाइट से मटेरियल से, जैसे यहाँ पे समथिंग फॉस्फोरोसेंस फॉस्फोर मटेरियल क्रिएट हो रहा है, फ्लोरोसेंस, फ्लोरोसेंस और ल्यूमिनेसेंस मटेरियल ये इसी इन्हीं अभिक्रियाओं के उदाहरण हैं। उस पर मैं अलग से एक पूरी स्लाइड बना रही हूँ जैसे हम फर्दर आगे डिस्कस करेंगे। तो सी लैब में जब आप इस प्रकार की अभिक्रियाएं करवाते हैं तो कुछ इस प्रकार से ये लाइटनिंग वाला portion. So this is example of artificial photochemical reaction and this is example of natural photochemical reactions. बात करते हैं सोलर स्पेक्ट्रम की। हम सभी जानते हैं कि सनलाइट में डिफरेंट सेवन कलर्स होते हैं जिनकी वेवलेंथ अलग-अलग होती है। जब हम इसका स्पेक्ट्रा निकालते हैं, सोलर स्पेक्ट्रा, तो हम देखते हैं कि अल्ट्रावायलेट रेडिएशन जो है उसका परसेंट ओनली टू परसेंट है, जो कि बहुत कम है। Still UV rays are very much of harmful, इनकी अधिकता से कैंसर तक हो सकता है, इसीलिए डायरेक्टली इनके कांटेक्ट में आना अवॉइड करना चाहिए। हालांकि सनरेज में इनका परसेंट बहुत कम होता है, सो that ये उतनी हार्मफुल नहीं होती हैं हमारे लिए, क्योंकि हम उतना ज़्यादा समय तपती धूप में नहीं बिताते हैं। विजिबल लाइट, ये देखिए विजिबल लाइट का परसेंट परसेंट 47%, जो ज़्यादातर परसेंट है वो 47% लाइट विजिबल का होता है और इंफ्रारेड रेडिएशन का 51% होता है। This is nanometre, 1 nanometre से लेके 200 नैनोमीटर तक की ये जो रेंज है ये पूरा सोलर स्पेक्ट्रम के अंतर्गत आता है, जहां पर विजिबल लाइट, यूवी लाइट और इंफ्रारेड। जब हम सोलर स्पेक्ट्रम की बात करते हैं तो इसका परसेंटेज देखने पे ये समझ आता है कि देखिए टू परसेंट, ओनली टू परसेंट जो स्पेस है सोलर रेडिएशन में वो यूवी लाइट ने कंज्यूम किया है, 47% ऑफ वॉल्यूम जो है वो विजिबल लाइट ने कंज्यूम किया है और 51% जो वॉल्यूम है वो इंफ्रारेड या अवरक्त प्रकाश ने कंज्यूम किया है। This is nanometre, this is not mm, this is nanometre. 1 nanometre से लेके 200 नैनोमीटर तक का ये क्षेत्र होता है जो सोलर स्पेक्ट्रम के अंतर्गत आता है। और कोई चीज़ आपको वॉयलेट दिख रही है, ये वाला रेंज, तो 300 से लेके 400 नैनोमीटर की जब वेवलेंथ होगी तो वो रंग आपको बैंगनी कलर का दिखाई देगा। सेम देखिए 500 से 550 की रेंज में आप जाएंगे, अगर वेवलेंथ इतनी रेंज की है विकिरण की तो वो आपको लगभग हरा दिखाई देगा। थोड़ा और आगे बढ़ने पे ये देखिए, येलो, रेड येलो, येलो आएगा। उसके बाद 600 से लेकर 650 पर, 650 से जो ट्रांजिशन लेयर स्टार्ट हुई है तो यहाँ से हम देखेंगे हल्का रेडिश शुरू हुआ है और ये पूरा जाता है 1400 नैनोमीटर तक। यहाँ पे 750 पे इसका कलर थोड़ा सा फ्लोरोसेंट होगा, थोड़ा सा स्पार्किंग होगा और आगे जाने पे और डार्कर होता जाएगा। तो जिस वेवलेंथ की किरण होगी, जिस रेंज की किरण होगी या जितनी नैनोमीटर वाली किरण होगी, उस रेंज का कलर ही हमारी आंखों को दिखाई देता है, जो परावर्तित होके हमारी आंखों तक आता है। जो कलर दिखाई देता है वो वेवलेंथ परावर्तित होके आती है, रिफ्लेक्ट होके आती है, और बाकी की सारी वेवलेंथ जो है, रेडिएशंस जो हैं वो डिफरेंट वेवलेंथ की वो एब्जॉर्ब हो जाती हैं उस पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट के द्वारा।